अरे आर्किटेक्ट बच्चा, कैसा है तुम? अरे वेलकम मेजेस्टी, खुशामदीन खुशामदीन। इतने दिन किधर थे? अरे इतना दिन ही बाहर था, तेल लेने गया था। तेल लेने? अरे तुम्हारा इंडिया वाला तेल लेने नहीं, लिटरली तेल लेने गया था। अपना बैकयार्ड में ना तीन तीन कुआं निकला है तेल का। अच्छा, बहुत पैसा है, बहुत पैसा। बताइए क्या सेवा कर सकता हूँ आपकी? अभी Burj Khalifa से भी भारी तोड़ू स्ट्रक्चर बनाने का अपने को, समझ गया? ओके, जमीन अपना ही है, ओल्ड Dubai न्यू Dubai के बीच वाला, ठीक है? एक काम कर, तू आधे घंटे में बना, मैं एक घंटे में आता है। आधा घंटा तो कम है। अरे कैसा ऊटपटान बात करता है आर्किटेक्ट भाई। ऊँट से याद आया, पठान को ऊँट के बारे में सिखाने का नहीं है, ऊटपटान बात तो अजीब बात नहीं करने का। एक काम कर, ये रख दो करोड़, हो जाएगा। मैं आता है आधे घंटे में, तब तक बना के रख। आप आइए आधे घंटे में घूम के। चलो आता है, खुशामदीन।
A few moments later.
अरे यार तो आ गए, अपना तो सिर्फ बॉर्डर बना है। एक काम करते हैं। अरे आर्किटेक्ट पाशा, हुआ क्या मेरा काम? हाँ यार एनएस, तैयार है ना?
ये क्या है?
लेकिन ये है क्या? दुनिया का सबसे बड़ा frame, Guinness book world record करेंगे हम। बहुत लोग सेल्फी लेंगे इसके सामने। लेकिन ये बिल्डिंग किस चीज की है? इसमें लोग रहेगा, होटल बनाएंगे अपन कि बड़ा रेस्टोरेंट बनाएंगे? मैं दिखाता हूं ये और समझाता हूं इसे। ये देखिए उसका मॉडल। ये दुनिया का सबसे बड़ा frame बनाएंगे हम। इसकी हाइट 150 मीटर रखेंगे और विड्थ कम से कम पंचानवे मीटर रखेंगे, 95 मीटर्स। ये पूरा ब्रिज बनाएंगे दोनों को कनेक्टिंग, और इसके नीचे का सीलिंग देंगे ग्लास का। अच्छा, लोगों को इसके ऊपर चलते समय भी फटनी चाहिए। 360 व्यू दिखेगा Dubai का। और Burj Khalifa जो आप बोल रहे हैं ना, उसको भी ये frame frame कर देगा। बढ़िया। और सच कहता हूं, इसे देखने के लिए ना लाइन लग जाएगी पूरी दुनिया की। पैसे दे दे के आएंगे, कम से कम 50 दिरहम मांगना है इसको देखने का। सिर्फ गोल्ड प्लेट करेंगे, पूरा गोल्ड प्लेट। लेकिन बीच में कुछ नजर नहीं आ रहा है। अरे खाली तो जानबूझ के रखा है साहब, खाली है, यही तो बड़ी बात है। Emptiness is creating the completeness of the structure. समझ रहे हैं आप? Less is more sir, less is more. नया architectural फंडा है ये।
अच्छा habibi ऐसा स्ट्रक्चर नहीं बना होगा कभी भी। वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह वाह। अरे आर्किटेक्ट खुश कर देता habibi, ये लो तुम्हारा दो करोड़ और। Thank you thank you. <laughs> खुशी मदीन। आर्किटेक्ट तो गया, लेकिन दोस्तों आप जानते हैं कि ये स्ट्रक्चर Dubai में एग्जिस्ट करता है, the frame. ये जो स्ट्रक्चर है ये Dubai में musium दर्शाता है। Dubai की कोई पास्ट हिस्ट्री या उनका कोई कल्चरल हेरिटेज नहीं था, अनलाइक इंडिया। यानी कि उनके पास कोई मंदिर नहीं थे, मस्जिद नहीं थे, न कि कोई कल्चरल हेरिटेज था जो डिस्प्ले कर पाते, लेकिन उन्हें गर्व था उनके भी हिस्ट्री पे। उनके हिस्ट्री में सिर्फ उस वक्त 50 साल पहले Dubai सिर्फ रेगिस्तान था, जहां छोटा-मोटा ट्रेड होता था। वो ट्रेड भी होता था कपड़ों का, थोड़ी बहुत पढ़ाई और वहाँ उर्दू शिक्षा होती थी और थोड़ा बहुत शिप से ट्रेड होता था। वही उन्होंने डिस्प्ले करने की कोशिश की है इस स्ट्रक्चर में, the frame में। टोटल the frame जो है ये 9900 क्यूबिक कंक्रीट स्ट्रक्चर से बना हुआ है। इसमें 2000 टन स्टील लगा हुआ है और इसे पूरा एसएस क्लैड किया हुआ है। लगभग 15,000 स्क्वायर मीटर की स्टील क्लैडिंग है। शायद दुनिया में इतना ज्यादा स्टील क्लैडिंग जिससे गोल्डन इलेक्ट्रोप्लेटिंग किया हो और सीएनसी कट करके पूरा क्लैड किया हो, ऐसा स्ट्रक्चर नहीं है। दूसरा, इसमें 2900 स्क्वायर सरफेस एरिया मीटर का सैंडविच ग्लास पैनल यूज किया हुआ है और इसके जो ब्रिज पे, जो सस्पेंडेड ब्रिज है उसके ऊपर तो एक ओपेक ग्लास है जिसके ऊपर पैर देते ही वो ट्रांसपेरेंट हो जाता है। तो पूरे स्ट्रक्चर के बारे में ढंग से जानते हैं। ये जो स्ट्रक्चर है ये है जाबिल पार्क में। ये ऐसे लोकेटेड है कि एक तरफ ओल्ड Dubai है और दूसरे तरफ न्यू Dubai. ओल्ड Dubai भी बहुत अच्छी तरह प्लान्ड स्ट्रक्चर था और उसमें बहुत अच्छी तरह प्लानिंग और रोडवेज हैं जो आप ऊपर से पूरा टाउन का व्यू देख सकते हैं। जो न्यू Dubai है उसका पूरा skyline इंक्लूडिंग Burj Khalifa सब एक साथ दिखता है और बहुत ही खूबसूरत दिखता है। The frame, इसमें जाने के लिए नीचे से एंट्रेंस है। आप पहले से ही इंटरनेट से टिकट बुक कर लीजिए, लगभग 50 दिरहम टिकट है इसकी। एंट्री करने के बाद आपको एक musium दिखता है जिसमें उन्होंने वीआर की मदद से और कुछ पुराने architectural स्कल्पचर्स की मदद से पुराने Dubai का ट्रेड और वहाँ के वास्तु और बाकी culture के बारे में, एजुकेशन के बारे में दिखाया हुआ है। इतना ही है सिर्फ पोडियम एरिया में। यहाँ पर इसके बाद आप एलिवेटर में जाते हैं, वो एलिवेटर 65 टू 70 सेकेंड्स में आपको 50 फ्लोर्स तक ऊपर लेके जाता है जहां पे ये ब्रिज है।
इस ब्रिज में जाने के बाद आप एक तरफ पुरानी Dubai, नई Dubai दोनों देखते हैं। इसमें जो सेंट्रल ब्रिज लाइक स्ट्रक्चर है, इसके फ्लोर पे एक ऐसा ट्रांसलूसेंट ग्लास पैनल यूज किया हुआ है जिसके ऊपर पैर रखते ही ये ओपेक ग्लास ट्रांसपेरेंट हो जाता है। इससे लोगों में एक कौतूहल, एक एंग्जाइटी होती है नीचे देखने का। 50 फ्लोर्स नीचे आपको अचानक जब वो ग्लास ट्रांसपेरेंट होता है दिखता है। कई लोग डरते हुए दिखाई दिए स्ट्रक्चर पे। यहाँ पे कैफेटेरिया भी है, यहाँ सेल्फी पॉइंट्स भी हैं। ये जो सेल्फी आप लेंगे ये वापस आपको मेजेनाइन फ्लोर पे थोड़ी सी पैसे दे के आप खरीद सकते हैं इस सेल्फी को। इसके बाद आप वापस लिफ्ट एरिया लेंगे कैफेटेरिया के बाद, और वापस जब नीचे जाएंगे तो आप देखेंगे future of Dubai, 50 years बाद Dubai कैसा होगा। इसको डिस्प्ले करने के लिए उन्होंने पूरा वीआर सेटअप किया है। बच्चे बहुत पसंद करेंगे। वीआर में इंटीरियर्स कैसे होंगे तब Dubai में, और तब स्ट्रक्चर्स कैसे होंगे, इनके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, ये सारा दर्शाया गया है। और इसके बाद आप एग्जिट करते हैं। ये मस्ट वॉच है, अगर आप जा रहे हैं आपके बच्चों के साथ तो बहुत इंजॉय करेंगे। आप सोचिए एक मामूली musium जिसमें आप आर्टिफैक्ट्स रख भी नहीं पाते, फिर भी उसे डिस्प्ले करने के लिए Dubai की मंशा उन्होंने इस स्ट्रक्चर, frame लाइक स्ट्रक्चर को बना के पूरी की है, जिसे लोग दूर दूर से देखने आते हैं। ये है ताकत architecture की कि किस तरीके से एक स्ट्रक्चर खुद एक मॉन्यूमेंट बन जाता है और लोग उसे देखने आते हैं। इसी तरीके से उन्होंने अपने culture को भी प्रमोट किया है। सल्यूट टू Dubai. ऐसे और वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब रहिए undezyn से। Thank you.